एक तो Agnipath Scheme जो है उसको हम आ, उसके खिलाफ पूरे देश भर में संघर्ष करेंगे और उस स्कीम को रोल बैक करने के लिए सरकार के ऊपर दबाव डालेंगे। और मैं यही बात हमने भारत जोड़ो यात्रा में राहुल गांधी जी के सामने भी रखी थी। उन्होंने कहा कि ये स्कीम बहुत ही देश की एकता अखंडता के लिए खराब है, तो इसको हमें रोल बैक करना चाहिए। तो मैं और ज़्यादा बातें ना करके आ, हमारे पास बहुत समय मिलेगा। हर बात जो है, जो मैंने आज पॉइंट्स उठाए हैं, हर एक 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 सब्जेक्ट है अपने आप में, तो हमें एक हम एक एक सब्जेक्ट को अलग अलग डील करेंगे आने वाले समय के अंदर और कांग्रेस पार्टी को मजबूत करेंगे। हमारा विजन है कि पूरे देश भर के अंदर एक्स सर्विसमैन डिपार्टमेंट, जो कि बहुत मजबूत डिपार्टमेंट बन सकता है, उसके लिए अगले हम छः आठ महीने में कोशिश करेंगे और 2024 के लिए हम अपनी कांग्रेस पार्टी को इतना तैयार कर देंगे कि एक करोड़ जो डिफेंस कम्युनिटी के परिवार हैं उनको हम कांग्रेस की प्यार की, भाईचारे की, सहिष्णुता की, मोहब्बत की विचारधारा से और जो डेवलपमेंट की विचारधारा है उसके साथ जोड़ेंगे और कांग्रेस पार्टी को इसका बेनिफिट मिलेगा और कम से कम सात आठ परसेंट वोट शेयर मैं गारंटी करता हूं कांग्रेस पार्टी को कि हम इस तरह से मस्टर कर सकते हैं और कांग्रेस पार्टी जो है आने वाले 2024 में सरकार बनाएगी और 100 प्रतिशत बनाएगी। बहुत बहुत धन्यवाद।